नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि वाटसप पर आनलाइन होते हुए भी आफलाइन कैसे दिखें क्या आप भी अपने वाटसप पर आनलाइन होकर भी सामने वाले बंदे या बंदी को आफलाइन दिखाना चाहते हैं तो कैसे आप दिखा सकते हैं अगर आप यह ट्रिक जानना चाहते हैं तो वीडो को लाश्ट तक जरूर देखना वीडो बहुत ज़्यादा यूच्फूल एंड इंपोर्टेंट होने वाली है तो चलिए दोस्तो वीडो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे इडियो चैनल पर नए हो तो चैनल को एक बाद जरूर सब्सक्राइब कर देना और वेल आइकन को प्रेस कर देना और मैं आपको बताऊंगा कि दुस्तो वाटसप पर आनलाइन हाइड कैसे किया जाता है वाटसप पर आनलाइन होकर भी आफलाइन कैसे दिखे दोजाज़ चोविस में तो चलिए दुस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं अब वाटसप पर आनलाइन होकर भी आफलाइन देखने को मिलेगा तो आपको इस त्री डॉट पर क्लिक करना है जैसे आप इसके उपर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद दस्तु यहाँ पर सबसे नीचे एक सेटिंग कर आ जाएगा तो आपको इसके उपर क्लिक करना है और जैसे आप इसके उपर क्लिक करेंगे सेटिंग क City का एक नया पैज ओपन होगा और यहां पर एकucyk नीचे एक ओप्सन देखन को मिलेगा privacy का नाम से तो आपको सिए की ओपरकिक करना है और जैसे आप पर who can see my last scene और who can see when I am online अब दोस्तो who can see my last scene में 4 option है अब मैं आपको 4 option एक एक करके समझाता हूँ तो दोस्तो यहाँ पर जो हमारा पहला option है everyone इसका मतलब यह होता है कि जब आप अपने वाट्सअप पर online आओगे तो सभी लोगों को दिखाई देगा कि आप वाट्सअप पर online कब आते हो और कब जाते हो और my contact पर क्लिक करते हो तो इसका मतलब यह होता है कि अगर आप अपने वाट्सअप के अंदर 20 लोग को वाट्सअप में add कर रखे होंगे जोड रखे हो तो 20 लोग ही आपका वाट्सअप का online देख पाएंगे और कोई भी नहीं देख पाएंगा तो यह इसका मतलब होता है अब तीसरा आप्सन my contact expected अब यहां से दोस्तों आपको जितने लोगों को आप यहां से टिक कर दोगे उतने लोग आपका वाट्सअप पर online नहीं देख पाएंगे और जितने लोग को अंटिक करोगे वो सब देख पाएंगे अब दोस्तों यहां पर जो हमारा last option nobody जैसे आप इसके उपर किलिक करोगे अब जैसे आप इसके उपर किलिक करते हो और आप अपने वाट्सअप पर online आते हो तो सामने वाले को नहीं दिखाए देगा कि आप कब वाट्सअप पर online आते हो और कब चले जाते हो और यहां पर दोस्तों एक option देखने को मिलेगा same as last scene और everyone तो आप यहां से भी same as last scene पर किलिक करके अगर आप 12 बज़े का online दिखाना चाहते हो तो आप same as last scene पर किलिक किजएगा अगर everyone के दिखाना चाहते हो तो everyone पर अब दोस्तों एक बात और ध्यान दिजेगा जैसे आप nobody पर किलिक कर देते हो तो आपको वाट्सअप पर online को ही नहीं देख पाएगा लेकिन आप भी किसी का वाट्सअप पर online नहीं देख पाऊगे कि वो कब बंदा online आता है कब बंदा offline जाता है तो अब हम यहाँ से बेक आ जाते हैं और मैंने वीडियो के इंदर बताए कि वाट्सअप पर online होते हो भी आप online केसे दिखे 2024 में तो दोस्तो वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक कर देना और इडियो चैनल परने हो तो चैनल को एक बार जरूर सब्सक्राइब कर देना जब तक लिए नई वीडियो में फिर से मिलते हैं